प्याज का बाजार पिछले पूरे हफ्ते सामान्य देखने को मिली, आवक में भी खास इजाफा या कमी देखने को नहीं मिली। तो इसके आने वाले दिनों में क्या असर देखने को मिल सकती है? वहीं प्याज के भाव में और गिरावट बाकी है या यहाँ से तेजी की उम्मीद लगाई जा रही है? जानेंगे पूरी तेजी मंदी की रिपोर्ट और प्याज के भाव। नमस्कार, मैं हूँ शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। तो अरब के देशों में प्याज की निर्यात और डिमांड अच्छी बनी हुई है। कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान जैसे देशों में प्याज की कमी के बाद से प्याज के निर्यात को रोक दिया गया है। हालाँकि इन देशों से प्याज निर्यात काफ़ी कम की जाती है, लेकिन आसपास के अरब के देशों में इसकी प्याज आया करती थी। पाकिस्तान में भी प्याज को निर्यात किया जाता था। घरेलू बाजार में भी प्याज की बिक्री तो बढ़ी है, पर अब हर राज्यों में जहां-जहां प्याज की खेती होती है वहां पर लोकल प्याज निकल रही है, जिसका असर पूरे देश में भाव पर पड़ता हुआ दिखा है। आने वाले दिनों में बंगाल की मंडियों में भी नई प्याज की फसल आने लगेगी, जिसके बाद नासिक और मध्य प्रदेश की हल्की प्याज में गिरावट बन सकती है। नई गारवा प्याज महाराष्ट्र में एक महीने बाद आएगी और इस वर्ष इसकी खेती कम रहने की संभावना है। प्याज किसानों को पिछले दो सालों से काफी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है, जिसके बाद से प्याज की खेती की तरफ इनका रुख थोड़ा-थोड़ा कम होता जा रहा है। अगर गर्मी वाले प्याज के आंकड़े सामने आने लगे तो लाल प्याज और गर्मी वाले प्याज के बीच में जो कुछ दिनों की गैप बनती है उसमें भाव एक बार जोर पकड़ सकती है। अब जानते हैं किस भाव पर प्याज की मंडियां कल बंद हुई। तो नासिक मंडी में प्याज के भाव की बात करें तो नई प्याज की एकदम सुपर क्वालिटी जहां 1550 पर बंद हुई, वहीं सुपर क्वालिटी की बात करें जो कि अरब के देशों में ज़्यादातर एक्सपोर्ट किया जाता है, वो 1300 से 1400 तक देखने को मिली। डबल पट्टी मीडियम साइज का भाव 1200 से लेकर 1300 तक देखने को मिल रहा है। वहीं पे मीडियम क्वालिटी की बात करें जो कि मलेशिया, इंडोनेशिया, श्रीलंका जैसे देशों में निर्यात किया जाता है, वो 1100 से 1200 रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिली। मीडियम मोटा प्याज की बात करें जो कि बिहार, ओडिशा, उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर सप्लाई किया जाता है, उसका भाव 900 से 1000 रुपये प्रति क्विंटल दर्ज की गई। अब अगर हम बड़े साइज की हल्की क्वालिटी की प्याज की बात करें तो वो 800 से 900 तक इसका भाव देखने को मिला। गोल्टा प्याज जहां 500 से लेकर 700 तक मंडियों में देखने को मिल रही है, वहीं गोल्टी प्याज के भाव 300 से 500 तक है। अब पुणे मंडी की बात करें तो पुणे में 600 रुपये से लेकर 1400 रुपये तक प्याज बिकता हुआ नजर आ रहा है। मध्य प्रदेश की मंडियों में पुरानी प्याज की एकदम सुपर क्वालिटी 1200 तक देखने को मिल रही है और अधिकतर प्याज 500 से लेकर 800 के बीच बिकती हुई नजर आई। नई प्याज की सुपर क्वालिटी 1100 से लेकर 1300 तक के भाव पर नीलाम किया जा रहा। अब बात करते हैं दिल्ली आजादपुर की, तो वहां पे अच्छी क्वालिटी की लाल प्याज पंद्रह रुपए से लेकर सत्रह रुपए तक के भाव पर बिकती हुई नजर आई और बिहार की मंडियों में अच्छी क्वालिटी की प्याज 1400 से लेकर 1600 तक के भाव पर आज देखने को मिला। साउथ की बात करें तो चेन्नई में एक्स्ट्रा सुपर प्याज अठारह रुपये से लेकर बीस रुपये तक के भाव पर खुलता हुआ नजर आया और बाकी एवरेज क्वालिटी चौदह रुपये से लेकर अट्ठाईस रुपये तक है। बिहार की मंडी की बात करें तो सुपर क्वालिटी 1700 से लेकर 2000 तक और हल्की क्वालिटी 1400 से लेकर 1600 तक के भाव पर बिक रही है।